दोस्तों, यदि आपने अपने घर में डिश टीवी केबल लगवाया है तो ये video आप लोगों के लिए बहुत ही काम की साबित होगी। यदि आपके भी घर में टीवी है तो आपको पता ही होगा कि जब हम टीवी देखते हैं तो कोई कोई चैनल तो बहुत साफ चलता है, लेकिन कुछ चैनल ऐसे होते हैं जो खिंच-खाच खिंच-खाच करते रहते हैं और क्लियर नहीं चलते, यानी उनका सिग्नल कमज़ोर रहता है। यदि आपको ये पता चल जाता है कि आपके डिश टीवी का सिग्नल कमज़ोर है तो आप मैकेनिक को बुलाकर उसके सिग्नल को बढ़ा सकते हैं। तो डिश टीवी के सिग्नल को कैसे चेक करते हैं, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले हमें क्या करना है, डिश टीवी के रिमोट से मेनू बटन प्रेस कीजिए तो नीचे में यहाँ पर कुछ मेनू बार दिखाई देंगे, जिसमें से यहाँ चौथे नंबर पे है माई डिश, इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ साइड में कुछ और ऑप्शन खुल जाएंगे, जिसमें से यहाँ नीचे से दूसरे नंबर पे है टूल्स, तो हम टूल्स में क्लिक करेंगे तो यहाँ फिर से कुछ और ऑप्शन खुल जाएंगे, जिसमें से ये तीसरा वाला ऑप्शन है ट्रांसपोंडर सेटिंग, तो हम इस ट्रांसपोंडर सेटिंग में क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ नीचे में दो सिग्नल का लेवल शो हो रहा है। पहला है सिग्नल लेवल और दूसरा है सिग्नल क्वालिटी, और यहाँ साइड में सभी चैनल शो हो जाएंगे। तो आप एक एक करके सभी चैनल के क्वालिटी को यहाँ से चेक कर सकते हैं। यदि आपके डिश टीवी में सिग्नल लेवल या फिर सिग्नल क्वालिटी कमज़ोर है, यानी बहुत कम है, तो आपको क्या करना है कि डिश टीवी छतरी जो सेट करता है उस मैकेनिक को बुला लेना है। वो आपसे सौ डेढ़ सौ रुपये लेगा और आपके डिश टीवी छतरी को सही प्रकार से सेट कर देगा, जिससे कि आपके डिश टीवी का सिग्नल बढ़ जाएगा और उसके बाद कोई भी चैनल खिंचखाच नहीं करेगा और ना ही फंसेगा, बिल्कुल क्लियर चलेगा। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और नॉलेज वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।